दादरा नगर हवेली ना आरोग्य विभाग द्वारा सेलवास सहीतिना विस्तारों नी मेडिकल स्टोर मां मास्क आने सैनिटाजर करवा मां आउता काड़ा बजार सामें कड़क कारवाही करी रुपया 10 लाग ने वधुनों सामान कबजे करे होतो दादरा नगर हवेली मा आरोग्य विभाग ना वड़ा डॉक्तर वीकेदा से जुनावी हतों के सैलवास नाजी के ना आमली विस्तार मा आविल सुपर प्लास्टिक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी मा डुबलिकेट मास्क नो उत्पादन करवा मा उतु होवानी मडेली मात मीना अधारे आरोग्य विभागे छापों मारी रुपया 10 लाग ती वदू किमतना मास्क नो उत्थो कबजे करी तेना संचालक सामें काईदसनी कारवाई हाद धर्वामा आविशे कोविट 19 के चलते हुए मास्क की जो 3-blind मास्क है उसकी बहुत शॉटेजिस पूरे कंट्रे में हो रही है और यह शॉटेजिस को देखते हुए हमने देखा कि यहां पर डिनेश में तो एकी बना फैक्री बनाती है और दूसरा कपड़े का आलो के टेस्टिस ने शुरू किय यहां पर कोई ऐसा तो काम नहीं कर रहा है कि वो इस मौगे का फाइदा उठाया और मास्क बनाना शुरू करें तो हमारी कॉंस्टेंट नजर थी इंडिस्ट्री इस पे तो आमली में कल हमने सुपर प्लास्टिक कोट्स प्राइवेट लिमिटेड जो इंडिस्टिल एरिया मास्क बनाने का और उन्होंने को पर्मिशन लिया भी नहीं था और फिर हमने टोटल करेब दस लाख पीसिस ऑफ ट्रीपलाइ सर्जिकल मास्क को हमने जब्त किया वहां से इसकी किमत मार्केट में आख लाया सकता है बीस से तीस लाख रुपए के ऊपर इसका जो रेट्स ज गलत बात है जब देश में इतना शौटे चल रहा है देश एक डिफिकल्ट दोर से गुजर रहा है तो कुछ का मपनीज बिना पर्मिशन के बिना इसके त्रीपलाइ मास्क बनाएं और फिर वो इसको दूसरे एम से एक गलत एम से बनाएं और गलत एम से उसका यानि करने का विचार करें तो यह मैं सब को कहना चाहूंगा कि यह प्रॉफिट मेकिंग का टाइम नहीं है इसमें हमें देश का साथ देना है हमारे लोगों का साथ देना है हमारे हेल्थ में जो लोग काम करने उनका साथ देना है हमारे पब्लिक का देना है हमको सब लोगों को इ अच्छाना है यह हमारा टार्गेट होना चाहिए रधा थेन हम प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस में एक जरिया लेकर इसमें को हम आगे बढ़े और ऐसा काम करें